दोस्तों, स्पाइडर प्लांट एक बहुत ही सुंदर इंडोर प्लांट है। हैंगिंग बास्केट में भी बहुत सुंदर लगता है और इसके जो रनर्स जब निकलते हैं, इनसे हम बिल्कुल फ्री में बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं। इनको अगर हम ऐसे ही डायरेक्ट मिट्टी में लगाएँ तो बहुत कम चांस रहते हैं इनके चलने के। तो इसको हमेशा आप पहले पानी में रखिए कुछ दिन, तो इसमें अच्छे से रूट्स बन जाएँगी, उसके बाद आप इसको मिट्टी में लगाइए। तो इसी प्लांट से मैंने कुछ रनर्स लेकर लगभग 20-25 दिन पहले पानी में लगाए हुए हैं। बोतल में पानी भर के उसमें रख दिए थे। तो अभी देखते हैं वो कैसे हो गए हैं और उनको किस तरह से हम मिट्टी में लगाएँ, किन बातों का ध्यान रखें। बिल्कुल फ्री में हमारे प्लांट बन जाएंगे और अभी तो बहुत सारे हैं, काफ़ी सारे प्लांट हम बना सकते हैं। बहुत सुंदर लगता है ये प्लांट। तो चलिए देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये बोतल में मैंने इस तरह से ये रनर्स लगाए हुए थे और लगभग 10-12 दिन में मैं इसका पानी चेंज कर देती थी। तो अभी 20-25 दिन हो गए हैं और रूट्स देखिए आप कितनी बड़ी इसकी हो गई हैं, बिल्कुल बोतल के नीचे तक पहुंच गई हैं। और पहले भी हम इसको लगा सकते थे लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला। तो देखिए कितनी लंबी लंबी इसकी रूट्स बन गई हैं। अब कोई टेंशन नहीं है, अब आराम से ये प्लांट मिट्टी में हम लगाएंगे तो बहुत अच्छे से चल जाएगा। अगर हम इसको डायरेक्ट मिट्टी में लगाते हैं तो बहुत मुश्किल रहता है इसका चलना और इतनी बड़ी रूट्स अभी तक इसमें इतनी जल्दी नहीं बन पाती। ज़्यादातर गल जाता है प्लांट जब छोटा होता है मिट्टी में। तो अभी इसमें जड़ें बन गई हैं तो बहुत जल्दी ये चल जाएगा। तो देखिए छोटे से गमले में मैं इसको लगा रही हूँ। हमेशा छोटा सा गमला लें इन, जब भी आप इन रनर्स को लगाएं, छोटे प्लांट हैं ये। और मिट्टी में रेत ज़रूर मिला लें। रेत रेत मिलाने से मिट्टी काफ़ी सॉफ्ट और ड्रेनेज बहुत अच्छा हो जाता है। तो मिट्टी, रेत और कंपोस्ट तीनों को मैंने मिक्स कर लिया है और इसी तरह की मिट्टी में मैं इस प्लांट को लगा दूँगी। तो अभी बस हमें इसमें यही ध्यान रखना है कि पानी हमें बहुत कम देना है। पहली बार हम अच्छे से पानी दे देंगे, लेकिन दोबारा पानी हम तभी देंगे जब मिट्टी इसकी थोड़ा सूख जाएगी। और इसको ऐसी जगह पर रखेंगे जहाँ पर अच्छी लाइट आती हो। अच्छी लाइट वाली जगह पर ये प्लांट बहुत अच्छे से चलता है। तो अभी हम इसमें अच्छे से पानी देंगे ताकि मिट्टी पूरी सेट हो जाए और बिल्कुल भी ओवर वाटरिंग बीच में नहीं करेंगे तो ये प्लांट बहुत अच्छे से हमारा चल जाएगा। तो इस तरह से छोटे-छोटे रनर से हम फ्री में स्पाइडर प्लांट के बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं और बहुत ही सुंदर इंडोर प्लांट है, बहुत सुंदर लगता है। आप किसी को गिफ्ट दे सकते हैं या फिर कहीं भी अपने घर में रख सकते हैं। ऑक्सीजन बहुत अच्छी देता है ये। तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you very much.